आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि मनुज का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले मनुज का अर्थ समझते हैं। मनुज का अर्थ होता है आदमी या मनुष्य, यानी कि मनुष्य या मानव को हम मनुज कहते हैं। तो मनुज का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है दनुज, और दनुज का अर्थ होता है राक्षस, दानव या असुर। तो आइए अब हम मनुज और दनुज को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि मनुज जीवन का लक्ष्य आत्मज्ञान प्राप्त करना है, या फिर आप कह सकते हैं मनुज समाज में अपने कर्मों से पहचान बनाता है, या फिर आप कह सकते हैं कि पुराणों में दनुजों का वर्णन मिलता है, या फिर आप कह सकते हैं कि दनुज के आतंक से लोग भयभीत थे।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।